हलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक स्टुडेंट्स हम एमभी में चैप्टर 5 की स्टडी कर रहे थे जिसमें हम स्टडी कर रहे थे सेफटी रूल्स के बारे में हमने यहाँ पर एंड किया था अब हम नेक्स आगे से कंकिन्यू करते हैं अब इस चैप्टर में क्या था कि टीचर किसके बारे में बात कर रहे थी सेफटी एट रोड अब हम बात कर रहे हैं अब टीचर किसके बारे में बात कर रहे हैं सेफटी एट होम यानि कि घर पर सुरक्षा She said, Children, it is better to be cautious than to get hurt उन्होंने कहा, बच्चो इससे अच्छा है, किसी भी हानी को पाने से अच्छा है कि हम साधान रहें There are many things that you should not play within the house Let's see what they are ऐसी कई सारी चीजे हैं कि जिनसे आपको घर में नहीं खेलना चाहिए चलो देखते हैं वे क्या है You should stay away from the electric switches, wires and equipments आपको electric switches से, wires से, equipments से दूर रहना चाहिए They can give you an electric shock, वे आपको electric shock यानि की current, electric shock दे सकते हैं You should not play with fire, you can burn yourself आपको fire आपके साथ नहीं खेलना चाहिए, आप खुद को ज़रा सकते हो You should not play with sharp aids, things you can cut yourself आपको पैनी चीजों से नहीं खेला चाहिए, आप अपने आपको काट सकते हो You should not take anything from the strangers, आपको किसी भी stranger से अजनवी से कोई भी चीज नहीं लेनी चाहिए You should not play outdoor games inside the house, आपको outdoor games को घर के अंदर नहीं खेलना चाहिए Play with fire crackers only when some elders is around आपको fire crackers यान की पटाकों से जब खेलना चाहिए, जब आपके elders आप से कोई बड़ा आपके आसपास हो Children were very happy to learn all this, बच्चे इस सब को सीख कर बहुत खुश हुए Then Miss Jasmine asked them how they would remain safe in school तब Miss Jasmine ने उनसे पूछा कि में स्कूल में कैसे safe रहेंगे At this children started looking at each other इस पर बच्चे एक दूसरे को देखने लगे Rohan said Miss we should be careful of the pointed is of a pencil and sharp is sharpness Miss Rohan ने कहा Miss हमें penny नुकिली पैंसल से और penny sharpness से careful रहना चाहिए Miss Jasmine pressed him and continued Miss Jasmine ने उसकी प्रसंसा की उसको pressed किया और continue किया Children you should not rush on the stairs बच्चो आपको सीडियों पर नहीं भागना चाहिए You can fall down आप गिर सकते हो You should not push each other in the playground आपको एक दूसरे को playground में धक्का नहीं मारना चाहिए You should always move in queue आपको हमेशा queue में चलना चाहिए Never try to get down from a moving bus कभी भी चलती हुई bus से उतरने की कोशिस नहीं करनी चाहिए At the end of the class और class के end में When Miss Jasmine asked the children if they understood the lesson And if they would follow the rules All the children said aloud yes and promised to be careful from then on जब Miss Jasmine ने बच्चों से पूछा कि उन्होंने कि वे इस lesson को सीखे और वे rules को follow करे All the children, सभी बच्चों ने टेज से loudly कहा Yes और promise किया इस सब चीजों से careful रहने के लिए So did you learn something? इसलिए आपने क्या आपने कुछ सीखा? तो बच्चों इस चैप्टर में क्या था? कि इस चैप्टर में हमें कैसे safe रहना चाहिए Road पर, school में, घर पर हमें किन चीजों से दूर रहना चाहिए? क्या चीज नहीं करनी चाहिए? क्या चीज करनी चाहिए? ये सब हमने इसमें सीखा तो आगे से आपको भी ये rules follow करने हैं, जो इस चैप्टर में बताया है, उसे आपको भी follow करना है ओके सुदेंस, ये चैप्टर इस फिनिए्ट क्या चाहिए?